हेलो दोस्तों तो लोगों के मैसेज आ रहे थे कि लोग अपने रैंक कैसे कमेंट कर रहे हैं। टेलीग्राम पे लोग एक दूसरे के अपने अपने रैंक और मार्क्स जो भी है वो शेयर कर रहे थे। तो लोग मेरे को कमेंट किए थे बताना आपकी कैसे क्या कर रहे हैं। तो उसके रिगार्डिंग तो अपडेट है और cgl 18 के रिगार्डिंग में कुछ बातें हम करेंगे इस वीडियो में, दोनों चीज़ कवर करेंगे हम। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूँ कि अनअकैडमी पे तीन मार्च से नया बैचेस स्टार्ट हो रहा है। अगर आप S S C, M T S, C G L, C H S L किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पर आप फ्री क्लासेस और पेड क्लासेस दोनों देख सकते हो। यहाँ पर बेस्ट एजुकेटर्स क्लासेस ले रहे हैं आपकी। तीन मार्च से नया क्लास, नया बैच स्टार्ट हो रहा है आपका। और स्कॉलरशिप टेस्ट है सेवन मार्च को, एक करोड़ का आपका प्राइज़ है इसमें। और आप इसको SSC previous use करके आप कर सकते हो, टेस्ट दे सकते हो और स्कॉलरशिप जीत सकते हो। चाहो तो आप कोई मंथ का पैकेज भी ले सकते हो या आप ईयरली पैकेज भी लेकर के अपनी तैयारी कर सकते हो। देखिए ये क्या मसला है रैंक वाला और क्या मसला है मार्क्स वाला। तो ये आपको लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना या आपके पास होगा। इसको यूज़ कैसे करना है, तो एसएससी वाली जो आपकी आंसर की वाला जो पेज है इंटरनेट पर, उसका जो यूआरएल होगा, जैसे Google W W W dot Google dot com आप टाइप करते हो ऊपर, बहुत सारे लोग होते हैं जिनको टेक्निकल चीज़ें नहीं पता होती है, तो ऊपर जो आपका यूआरएल होता है उसको आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दोगे इस जगह पर। ये साइट कहाँ से मिलेगी ये वाला, तो आप टेलीग्राम पे किसी से मैसेज कर देना, या मोस्टली बहुत लोगों के पास है, नहीं है तो आप टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे है, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम, और वहाँ पर मिल जाएगा आपको। तो ये जब पेज खुलेगा तो आपको करना क्या पड़ेगा, पहले अपना जो आंसर की वाला जो एसएससी का लिंक है वहाँ से जो आपका पेज खुलेगा मैथ्स वाला और इंग्लिश वाला, उसकी जो आपकी यूआरएल होगी कॉपी करके जब यहाँ पेस्ट करोगे और अपनी कैटेगरी आप डिसाइड कर लेना, यस करके जैसे सबमिट करोगे आप, तो इसमें होगा क्या कि आपका जो मार्क्स है वो आ जाएगा और वो रॉ मार्क्स आएगा पहली चीज़ तो, और कितने सही थे कितने गलत थे वो आ जाएगा। तो ये स्क्रिप्ट होती है, जैसे आपने जिन्होंने स्क्रिप्ट के थ्रू यूज़ किया था, स्क्रिप्ट क्या होता है, एक तरह का कोड होता है, बहुत सारे लोग टेक्निकल वर्ड बैकग्राउंड से नहीं होंगे, तो एक तरह का एल्गोरिदम है और उसके थ्रू आपका सही और गलत आंसर आ जाता है। अच्छा, इसमें रैंक कैसा आ रहा है, लोगों को रैंक भी मिल रहा है, तो वो रैंक का बता दूं कि जैसे मान लीजिए इस पर अभी तीन हज़ार चार हज़ार लोगों ने चेक करा और जिसमें से जिस कैटेगरी के जैसे भी होंगे उसी बेसिस पे वो सॉफ्टवेयर दे रहा है आपका रैंक। तो इसको लेकर के बहुत ज़्यादा सीरियस इसलिए भी नहीं होएगा क्योंकि अभी ये रॉ मार्क्स है आपका और नॉर्मलाइज मार्क्स अभी आगे आना है और अभी tier 3 है, तो कुछ बहुत ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं। बस ये है कि आपको वो जो चेक करने वाला प्रोसेस है उससे आप बच जाओगे। जैसे बैंक में सिंपल सा, जैसे बैंक में नोट गिनने का जो मशीन होता है वो सीधा मशीन लगाता है, मशीन आपका सीधा बता देता है। सेम कुछ कहानी ऐसे ही है कि बस आप यहाँ पर यू आर एल टाइप करोगे तो ये आपका सही और गलत उत्तर बता देगा, कितने बढ़े हैं वही बता दे रहा है कि बोनस मार्क्स कितने मिले हैं आपको, राइट। तो ये चीज़ें आपका देख लेना आप इसका। अब बात करते हैं cgl 18 के रिगार्डिंग, और टेंशन मत लेना उसको लेकर के और रैंक और उसको लेकर के, क्योंकि वो रैंक अभी रॉ है और बहुत कुछ बदलेगा। नॉर्मलाइजेशन में जब बढ़ेंगे आपके तो चीज़ें पूरी बदल जाएंगे, और वो भी तीन चार पाँच हज़ार लड़कों ने चेक किया है तो वो आप खाली बैठे हो तो कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। cgl देखो अट्ठारह की क्या बात है, रिज़ल्ट अभी आना है, एक एक दिन काटना भारी पड़ रहा है लोगों के ऐसे ऐसे मैसेज है। थोड़ा हम देखते हैं उनकी रिगार्डिंग बात करते हैं कि जब से CGL उन्नीस का रिज़ल्ट आया है तब से नेगेटिविटी इतनी ज़्यादा फैल गई है कि ये असर CGL अठारह के चेहरे पर बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है कि एस्पिरेंट घबराए हुए हैं, है ना। और ऐसे घबराए हुए हैं कि जिनको 2800 जीपी मिल जाएगा उनको पता भी है, ऐसी नेगेटिविटी फैली हुई है कि वो डर गए कि पता नहीं कोई भी पोस्ट मिल पाई। जिनको सीजीडी ऑडिटर मिलने का पता था कि हाँ मिल जाएगा, उनको कंफर्म भी है, फिर भी वो डरे पड़े हैं कि क्या पता कोई पोस्ट भी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। CGL उन्नीस के बाद से ऐसा है। तो मैं आपको बता दूं, आप बहुत सारे लोग इस दौर से गुजर रहे होंगे, हो सकता है कि आप ये चीज़ बयान नहीं कर रहे होगे। अभी बहुत सारे लोगों से अभी भी बात हो रहा है मेरा DV के बाद से लोग मैसेज करते हैं। तो आप यार पहली चीज़ कि आप घबराइए मत बिल्कुल भी, ऐसी हुई है चीज़ें उन्नीस के बाद, लेकिन आप उन्नीस को अट्ठारह से बिल्कुल मत लिंक करिए। हमेशा मैं बता रहा हूँ आपको कि उन्नीस में जो चीज़ें हुई हैं नॉर्मलाइजेशन ने बिल्कुल गलत, वो चीज़ जो भी है गलत सही वो अलग चीज़ है, लेकिन अट्ठारह को उन्नीस से लिंक मत करिए, अपने आप को परेशान मत होइए। अब रिज़ल्ट आना जैसे जैसे एक दिन बढ़ेगा, धड़कनें बढ़ेंगी आपकी, वो तो है ही, लेकिन आप इसको बिल्कुल भी कनेक्ट मत करिए। पहला तो दिक्कत ये है। अब देखो दूसरी जो चिंता आपकी आ रही है वो आ रही है लोगों को टीएस नॉर्थ वाला लेकर। ये मसला बता देता हूँ, बहुत सारे लोग हैं हाई स्कोरर जिन्होंने जैसे देखो बहुत सारे लोग होते हैं चीज़ें अपना शेयर नहीं करते, बताते नहीं हैं। जैसे मान लीजिए किसी का पाँच सौ पैंसठ नंबर है अनरिजर्व में, पाँच सौ अड़सठ नंबर है। अब उसको पता है कि इस स्कोर पर लोग जनरली दो हज़ार आठ सौ सी ए जी या फिर अच्छी पोस्ट देखने की कोशिश करेंगे, और इस बंदे ने सोचा कि चलो क्यों ना मैं टी ए देख लेता हूँ, ठीक है। और टी ए मान लो वो यूपी से है, कानपुर में सीटें अच्छी थी यूपी में नॉर्थ में, तो वो सोचा कि क्यों ना चलो एक बार मैं स्किप मार करके और मैं यूपी ले लेता हूँ और कोई दिक्कत नहीं इसमें। लेकिन उसको ये अब नहीं, बहुत लोगों को रहता है आइडिया कि यार मुझसे ऊपर वाले भी बहुत सारे लोग हैं जो यही सोच रहे हैं। अब इस स्कोर वाले ने पाँच सौ सत्तर वाले ने T S C B D T भर दिया, बहत्तर वालों ने भर दिया। अब वो घबराए पड़े हैं कि यार क्या पता अब मैंने भर तो दिया और मैंने सबसे पहले नंबर पे ही टी ए रख दिया है और मुझे इससे भी अच्छी ग्रेड पे की जॉब मिल जाती, और डर ये लग रहा है कि अगर कहीं मेरे को ऊपर रखने के बाद भी नॉर्थ नहीं मिला, यूपी नहीं मिला, दिल्ली नहीं मिला, चंडीगढ़ नहीं मिला, जयपुर नहीं मिला, और मैंने यही सोच के भरा था, तो फिर फ़ायदा क्या हुआ? एक तो मेरा ग्रेड पे का लॉस हुआ और मेरा होम स्टेट भी नहीं मिला। इससे तो बेटर होता कि मैं सी जी डी ए ले लेता और सी जी डी ए लेकर फिर ट्रांसफ़र करा के आ जाता, क्योंकि टी ए में ट्रांसफ़र बंद है T C B D T के अंदर। ये बड़ी दिक्कत है पता आपको, और ये भी काफ़ी लोगों के मैसेज आ रहे हैं, हो सकता है आपकी भी दिक्कत होगी, ज़रूर लिखिए कमेंट में, आप डरने की ज़रूरत नहीं, आप बिल्कुल कमेंट में लिखिए, तो आपसे बहुत सारी चीज़ें निकल के आती हैं। मैं जब DV का, इस DV में जब लोगों से बात किया तो चौंकाने वाले बच्चे चीज़ें सामने आई, मैं खुद बहुत दिन तक हैरान रहा कि कैसी कैसी चीज़ें निकल के सामने आई, है ना। तो प्लीज़ आप लिखिएगा। तो ये भी है आपका, लोग इसको भी लेके बहुत ज़्यादा चिंता में, टेंशन में, और चिंता जायज़ है बच्चे कि आपके इतने हाई स्कोर होते हुए भी जब आप इतना बड़ा रिस्क लेते हो और ऐसी चीज़ें हुई हैं तो दिक्कतें होती है। सब्सक्राइबर के रिगार्डिंग मैं बोलते आ रहा हूँ पिछले पाँच छः दिनों से कि यार देखो चैनल पे सब ठीक चल रहा है, और आपको अगर videos पसंद आ रही है और आप चाहते हो किसी और भी टॉपिक्स पे देखिए, मैं केवल SSC को ही कवर कर रहा हूँ अभी। रीज़न है मेरे पास काफ़ी ज़्यादा इसमें है, टाइम है, तो मेरे को नॉलेज काफ़ी सही है इसकी SSC की, और इस वजह से मैं SSC के एग्ज़ाम्स कवर करता हूँ। तो आपको और भी कोई ऐसा है तो आप ज़रूर लिखा करिए, मैं कोशिश करूँगा उसको भी कवर करने के लिए। अभी मेरे पास CHSL 2018 का रिक्वेस्ट आया है, MTS का आया हुआ है, मैं धीरे धीरे उनको भी लेके आ रहा हूँ। तो चैनल पे थोड़ा सा यार सब्सक्राइबर को लेके थोड़ा सा दिक्कत है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर videos पसंद आती है तो ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लिया करना, थोड़ा हमें पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। देखो, अगली जो चिंता है और वो कम नंबर वालों को, तो जायज़ सी बात है, और उनको डर किस बात का है जब उनको पता है कि इतनी कट ऑफ लोगों ने प्रेडिक्ट कर दी है, बड़े बड़े चैनल्स ने भी करा है। तो दिक्कत इस बात की है कि मान लो कि कट ऑफ से भी चार पाँच नंबर ऊपर है, तो उनको डर है वैकेंसी ना कम कर दे, ठीक है ना, क्योंकि चार्ट अपडेट नहीं किया गया है वैकेंसी वाला। और ये लोग डर बहुत सारे लोगों को बना पड़ा है कि जिस तरह का SSC रवैया अपना रही है, जैसे अभी CHSL में देखा गया कि उन्होंने DE वो डाटा एंट्री ऑपरेटर का पोस्ट ही हटा दिया, ये डर बैठा पड़ा है लोगों के दिल में, है ना। और ये डर इसलिए बैठा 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 पड़ा है कि अपडेट किया नहीं इन्होंने वैकेंसी चार्ट। तो यार देखो, डरने की ज़रूरत नहीं है, SSC चांस बहुत कम है, अगर अपडेट होता तो DV से पहले एक बार कर देना चाहिए था। रेयर चांस है कि वैकेंसी अपडेट वो करें, कम करें आपका, क्योंकि कम करेंगे तो यार दिक्कत है जो लोअर ग्रेड पे पर एक एक सीट का भी बहुत बड़ा है। आप देख रहे हो कैसे चल रही, चार साल हो गया ऐसे। तो बिल्कुल इस चीज़ का नेगेटिविटी हटा दीजिएगा कि वैकेंसी कम होने का मेरे हिसाब से तो सेम रहेगी, बढ़ने का चांस कम है, सेम ही रहे। प्रे तो सब यही कर रहे हैं, दुआ यही कर रहे हैं कि यार कम से कम वही रहे, रिड्यूस तो ना करें और बढ़ाए भी नहीं, बस वही रखें तो वही बहुत है हम सबके लिए, राइट। तो ये चीज़ और मामला इसमें वो भी चल रहा है, टाइट भी चल रहा है, कुछ ऐसा करेंगे तो ये अपनी मुसीबत में डालेंगे, इसको भी दिमाग से आप हटा ही दीजिएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। चौथी चिंता उन लोगों को है जो लोग अपनी पुरानी जॉब, आप बिलीव नहीं करो कि मैं जब लोगों से बात किया तो लोग ऐसे ऐसे हैं ना अपनी जॉब से, पुराने जॉब से फ्रस्ट्रेट कि ऐसे मतलब उनके नंबर बहुत सारे अच्छे थे और वो पता क्या कहते थे कि मुझे बताओ कि कैसे कौन सी जॉब में जल्दी ज्वाइनिंग मिल जाएगी। अब मैं कहता था कि यार इनके इतने अच्छे नंबर हैं, इनको छियालीस सौ या ये पोस्ट मिल जाएगी, लेकिन कुछ लोग इतने ज़्यादा ना परेशान थे कि वो कहते थे कि नहीं मुझे उससे मैटर नहीं है, मुझे बस कैसे करके यहाँ से निकलना है, है ना। और कई लोगों से मेरी बात हुई है ऐसे, पता आपको, कि जो लोग बस पुराने जॉब से कैसे करके वहाँ से जल्दी से जल्दी निकलना चाहते, बस तो इस वजह से जॉब तो, तो, तो बहुत सारे लोग जॉब से अपने फ्रस्ट्रेट किस लेवल से हो सकते हैं, अब मैं बात समझ नहीं सकता, मार्क्स इतने अच्छे हैं तो उनके पास समझ तो है ही उस चीज़ की, वही चीज़ जान रहे होंगे, तो वो लोग भी बहुत ज़्यादा टेंशन में अभी भी हैं कि जल्दी जल्दी रिजल्ट आए, और उस समय उतनी उतावलापन होंगे तो अभी तो और ज़्यादा हो रहा होगा, ठीक है ना। और जल्दबाजी वाले में ज़्यादातर दो ही तरह के लोग थे, एक तो वो जो दूसरे स्टेट में फंसे हुए, जैसे साउथ इंडिया में फंसे हुए हैं कोई, कोई दूसरे स्टेट में, जैसे अपने नॉर्थ का बंदा कहीं और है, और दूसरे वो लोग हैं जो प्रेजेंट, जैसे कोई बैंक में है, बैंक में बहुत सारे लोगों की मेरे पास मैसेज आए, कॉल आए, ठीक है ना, बैंक में है आपके। और जैसे दूसरे स्टेट में, जैसे चेन्नई के काफ़ी लोगों से एक्साइज में है, एक्साइज के काफ़ी लोग हैं आपके कि जो उधर से शिफ्ट करने के लिए आ रहे हैं। चेन्नई में करीब 2016 का 50 परसेंट बैच ट्राई कर रहा है इधर आने के लिए, और शायद 18 में बहुत सारे लोग हैं जो उधर से इस तरफ शिफ्ट होने की सोच रहे हैं लो ग्रेड पे लेकर के, राइट। तो ये चीज़ें हुई हैं आपकी, और ये चिंता उनको भी है कि यार कैसे करके ये आए, तो जल्दी से वो अपने नॉर्थ स्टेट में जल्दी से जल्दी आए। तो ये उनकी चिंता का एक विषय चल रहा है अभी अठारह वालों के लिए। पाँचवीं चिंता है यार सत्ताईस साल से उम्र वालों के लिए जो पार कर गए हैं, जैसे अनरिजर्व में मैक्सिमम लोग हैं। अब उनकी दिक्कत ये है कि उनको केवल छियालीस सौ और बयालीस सौ वाली ही पोस्ट मिल सकती है, क्योंकि इसी के लिए उम्र तीस या अट्ठाईस से तीस चाहिए होती है, तीस बत्तीस की चाहिए होती है। और जिनके मार्क्स बॉर्डर पे है पाँच सौ सत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, वो बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि उनके पास तो अट्ठाईस सौ का चांस ही नहीं है। नंबर भी उनके अच्छे हैं, जैसे मान लो किसी के पाँच सौ पचहत्तर है, वो भी बहुत ज़्यादा परेशान है कि यार मेरे तो अट्ठाईस सौ के चांस नहीं है, सिर्फ इसी के चांस है, और उसको कैसे करके उसको भी निकलना है, वो कहीं फंसा हुआ किसी दूसरे स्टेट में। और ऐसा नहीं कि वो अनएम्प्लॉयड है, वो कहीं जॉब में है पहले से, मान लो किसी बैंक में ही है किसी और दूसरे स्टेट में, तो वो निकलना चाह रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान है। इस स्केल में बहुत ज़्यादा लोगों से बात हुआ है, ज़्यादातर लोग मुझसे बात कर रहे हैं इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट के लिए, ज़्यादातर बात हो रही है एक्साइज के लिए कि एक्साइज इंस्पेक्टर और इसकी में किसकी गिरेगी कम। तो यार एक्साइज इंस्पेक्टर की कम जाएगी, टेंशन मतलब, और कट ऑफ कम गिरेगी एक्साइज की। कारण मैं आपको सीधा बता देता हूँ दो, कि हाई स्कोरर ने पहले तो लो ग्रेड पे को प्रेफर करा है होम स्टेट के चक्कर में, इस बात को आप मानिए, राइट। तो ये चीज़ें आपके लिए रही हैं। और दूसरा एक्साइज में लेट ज्वाइनिंग का था मुद्दा, और दूसरा कि इसमें वो बंद हो गया था आईसीटी, इस वजह से भी लोगों ने इसको नीचे डाला है, इस वजह से चांसेस बनेंगे इसके। अगली हम बात कर लेते हैं कि जो लोग दिल्ली वाले चाह रहे हैं, है ना, क्योंकि वो कहीं और नहीं, बस उनका सिर्फ मोटिव दिल्ली है। और ऐसे भरे पड़े थे CGL 2018 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कॉल आते ही, मैसेज आते ही, इतने स्कोर हैं, सिर्फ दिल्ली चाहिए, पोस्ट ऑर्डर बता दो आप, या किसके चांसेस हैं, कौन सा ऑर्डर ऊपर नीचे, सिर्फ दिल्ली चाहिए। क्या वजह था भगवान जाने, आप वही समझ सकते हैं। तो ये वजह थी आपकी। तो उनको डर है सी एस एस का, सी एस एस के कट ऑफ कहीं बाउंस तो नहीं चली जाएगी, और रेलवे की इनकी, तो उनको दिल्ली वाली जो है उनको लेके चिंता है। कुछ का दिक्कत है कि यार सी पी टी ही क्लियर नहीं हुआ तब क्या होगा, है ना, सी पी टी को लेके डरे पड़े हैं। और सी पी टी में किसी का कुछ वो वर्ड वो ख़त्म हो, क्या नाम है, फंड साइज़ का दिक्कत आ गया, किसी का लेआउट सही नहीं हुआ, किसी का कुछ, क्योंकि इस बार का जो कीबोर्ड मिला है मैक्सिमम लोगों को कुछ ना कुछ दिक्कत आई है, डेस्क में भी दिक्कत आई है और सी पी टी में भी दिक्कत आई है और हर जगह दिक्कत आई है। तो लोग उसको भी लेके घबराए पड़े। और बहुत सारे लोग दिल्ली जो करने हैं उनका मेन मोटिव, उन्होंने पता आपको इंस्पेक्टर मतलब अच्छी अच्छी जॉब को भी वो रख के दांव पे रख के लोगों ने बस दिल्ली के चक्कर में ही ये पोस्टें ऑप्ट करी हैं। सी एस एस में ऐसा कुछ है नहीं कि बहुत ज़्यादा चार में जाए, बहुत ज़्यादा पावर है, बस श्योरिटी है दिल्ली की ही। बाकी अदर में, अदर मिनिस्ट्रीज़ में ऐसे मान लो किसी को इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के भी चांस बन रहे थे, लेकिन फिर भी वो रिस्क नहीं लिया। या किसी और दूसरे पोस्ट में भी चांस बन सकते थे उसको, लेकिन वो रिस्क नहीं लिया क्योंकि उसको सी एस एस का पता था कि सी एस एस में कंफर्म है कि दिल्ली ही मिलना है, राइट। तो दिल्ली की जो चाह रखने वाले थे वो बहुत ज़्यादा इस समय भी उसमें भी चिंता में है कि कैसे करके उनको बस दिल्ली मिल जाए, ठीक है। और दिक्कतें बता दूँ मैं आपको, और भी इसमें मैंने ऐड नहीं करा, बता देता हूँ। एक तो दिक्कत है जे एस ओ वालों की। अब जे एस ओ वालों की दिक्कत क्या है कि जैसे मान लो किसी बंदे का सिर्फ जे एस ओ निकला हुआ है या किसी बंदे का सिर्फ और सिर्फ डबल ए ओ निकला है, उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी एज पार है, थर्टी प्लस अनरिजर्व में है, या थर्टी थर्टी कह रहा हूँ, थर्टी टू की एज में है, क्योंकि जे एस ओ के लिए थर्टी टू चाहिए होता है, और उनको भी जे एस ओ वाला ही पेपर उनका सिर्फ क्लियर है और वो भी जे एस ओ के बॉर्डर पे है। जैसे मान लो कोई अनरिजर्व में है छः सौ तीस के स्कोर पर, छः सौ पच्चीस, और वो लोग बॉर्डर पे ही हैं, तो वो लोग भी टेंशन में हैं यार कि कट ऑफ इसकी गिरेगी, जे एस ओ की कट ऑफ गिरेगी, डेफिनेटली इस बार गिरेगी। और कारण है कि लोग इसको कम प्रेफरेंस देते हैं, रीज़न है कि इसमें जॉब नेचर जो इसका है, तो इस वजह से वो भी लोग अभी उनकी भी सांस अटकी पड़ी है कि कैसे करके एक जॉब मिल जाए, जॉब है तो एक बार कम से कम हमारा श्योरिटी लग जाएगा। तो ये चीज़ें रही हैं पूरे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, और सॉरी पूरे DV ख़त्म होने के बाद से लोगों का आज ये जो प्रोसेस स्टार्ट हुआ है आपका, जब से दस दिन बच, सॉरी जब से ये रिजल्ट वाला टाइम बच रहा है आपका, तो ये लोग के दिल में रोज़ रोज़ यही तरह के सवाल उठ रहे हैं और लोग रोज़ घबरा रहे हैं जब तक ये रिजल्ट ना आ जाता है। आपके भी कोई और चिंता चल रही है ऐसे दिमाग में, कोई और टेंशन चल रहा है तो ज़रूर कमेंट में लिखिए। कोई टॉपिक पर वीडियो है तो आप ज़रूर कमेंट में लिखिए, मैं कोशिश करूँगा फ्री होकर के ज़रूर उस पर रिप्लाई करूँ। और आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, थोड़ी हमें भी उसके लिए पॉजिटिव एनर्जी मिलती है।